हुआ है हलो गाई स्वागत है आपका हमारी चैनल रिकोर्ट एक में दोस्तों आज मैं आपको बताने वालना हूँ कुछ ऐसे पीडियोप के बारे में जिसकी इमेजेस जिसकी टेक्स जोए कोपी नहीं होती जैसे कि आप यह ओला पीडियोप देख सकते हैं यहाँ पर मैं सेल सार अगर दूसरा अलफ पृडियोप आपको दिखाओं जिसमें क्या होता है कि इसमें सेलेक करो तो इसे कीबोड में आ जाता है यह आपको यहां पर सबसे पहले दो एप्स की आपको आवसकता होगी अगर आप मोबाइल से इसे परयास कर रहे हैं करने का तो सबसे पहला एप होगा आपका PDF to JPG उपको PDF to JPG में कलिक करना है एसा आपका PDF to JPG में कलिक करना है एसा आपको होग पेज आजाएगा होग पैज ने आने के बाद आपको एक mansoal क् kittensक करना है सिंपल से यहां पे प्लास वाला ओप्शन जो दीख रहा है यह प्लास वाला जो ऑप्शन दीख रहा है इसको इसकोahopson करनाए प्लास वाला ओपशन को से यह 100% हो जाएगा अब conversion हो जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं यह PDF में create हो गया है अब इसके जो text है हम उनको copy करना सिखेंगे तो उसके बाद आपको क्या करना है second वाले app पर आ जाना है टेक्स फेरी में यह दोनों एप का link मैं description में डाल दूँगा महाँ से आप download कर लेना इसके बाद यहाँ पर यह वाला app खोलते हैं यह आपको इस तरह से menu बार मिलेगा उसको नहीं छुना है यहाँ पर जो camera वाला option है सर यह camera का side में जो यह option है इसको क्लिक करना है इसको क्लिक करते हैं आपको जो image आपने convert किया था अभी वह आ जाएगा आने के बाद load image होगा load image होने के बाद scan होगा कितने area का आपको text चाहिए तो suppose मैं यहां तक area का text चाहता हूं select कर लिया और यह यह जो option नीचे दिख रहा है right side में इसको क्लिक कर दिया क्लिक करने के बाद यह automatic scan करेगा आपको यह convert करने के लिए option भी देता है कौन सी भासा में आप convert करना चाहते हूं English Dutch Russian English भासा में करना चाहते हैं start कर देंगे कि अब यहां भी scan करेगा सारी लिखे हुए चीजों को जो भी यहां पर लिखा हुआ है और उसको आज आपको मतलब text आपको यहां पर show कर देगा आप उसको किसी भी मतलब social media platform या कहीं पर भी share कर सकते हैं या PDF में फिर convert कर सकते हैं और या फिर उसको copy कर सकते हैं यहां से और या फिर share कर सकते हैं इस चीज जैसे कोई को इसी यह terminal यह वाला word red दिखा रहा है red दिखाने का मतलब है इस word में कुछ problem हो जकती आप original file से देख कर मिला लीजिए चक कर लीजिए अब हमें क्या करना है इसको save तो save करने के लिए सबसे पहले share option में जा comment में जिसमें paste करना चाहते हो paste कर सकते हो तो यह था simple process किसी भी PDF image को jpg image को text उसको copy करने का ठीक है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like comment और share कर दिजेगा दोस्तों के साथ और ऐसे वीडियो पाने के लिए subscribe कर दिजेगा